अस्सलाम वालेकुम भाइयों, एक छोटा सा टॉपिक है, जल्दी से सुन लें। या जब ये एमआरसी में बैठे होते हैं या एडीएमओ हमारी चल रही होती है ना तो अगर कोई Abdominal pain से पेशेंट आता है तो उसको हमने कैसे डील करना है, उसके लिए देखिए पॉइंट वन Abdominal pain है, पॉइंट टू है यानी उसकी कॉजेज़ क्या हो सकती हैं, उसमें निमोनिक है, पॉइंट थ्री होपी, ठीक है। तो एच फॉर हिमोरेज हो सकता है उसको, ऑब्स्ट्रक्शन हो सकती है O for, P for perforation हो सकती है और आई फॉर इन्फ्लेमेशन या इस्कीमिया हो सकता है, ठीक है। तो क्लिनिकली हम उसको कैसे डिफाइन करेंगे? फॉर एग्जांपल ये पेशेंट आया, उसके पेन एब्डोमेन है और उसको हेमोरेज है, तो आप देखोगे उसको हाइपोवोलीमिया हुआ होगा, यानी कि उसका ब्लड प्रेशर डाउन जा रहा होगा और उसका पल्स ज़्यादा जा रही होगी। तो आपने वही है कि क्लासीफाई करना है आपने कि कौन सा शॉक है, उसके मुताबिक उसकी ट्रीटमेंट स्टार्ट कर देनी है, ठीक है। अगर तो एओर्टिक एन्यूरिज्म है तो उसको बहुत ज़्यादा हाइपोवोलीमिया होगा, क्लास थ्री या क्लास फोर शॉक में जा रहा होगा, और ये इमरजेंसी है, इसमें आपने फ़ौरन जो है ना कोई वेट नहीं कर सकते आप, इसमें बहुत कम चांसेस होते हैं सर्वाइवल के। अच्छा, अगर आप देखें पॉइंट फिफ्टीन, तो अगर ऑब्स्ट्रक्शन होगी उसको तो क्या होगा, वो आपको कंप्लेन करेगा कि डॉक्टर साहब मुझे कॉन्स्टिपेशन है, वॉमिटिंग भी हो रही है साथ ऑन एंड ऑफ, ठीक है। जब आप एग्जामिन करेंगे तो डिस्टेंडेड होगा एब्डोमेन और बाउल साउंड डिक्रीज़ होंगी, लेकिन टेंडर नहीं होगा, ठीक है। अगर टेंडर हो गया इसके साथ तो इसका मतलब ये है कि वो परफोरेशन हो गया उसमें। फिर वही बात है कि अगर आप एक्सरे वगैरह करवाते हैं, वो खैर बात की बात है क्लिनिकली, तो अगर आप देख रहे हैं उसको तो उसमें यह है कि बुखार होगा उसको, ये भी अनस्टेबल कंडीशन है, यानी कि इसमें भी आपको इमरजेंसी या अर्जेंट करना पड़ेगा। वैसे अगर आप इसका एक्सरे करवाएं तो एयर अंडर डायफ्राम जो आती है वो परफोरेशन पे आती है, ठीक है। पॉइंट ट्वेंटी सेवन है कि इन्फ्लेमेशन है अगर, तो क्या होगा, इन्फ्लेमेशन में पेशेंट स्टेबल होता है, परफोरेशन पेशेंट अनस्टेबल होता है, ठीक है। पेन होगी उसको क्रॉनिक, काफ़ी टाइम से बता रहा होगा कि डॉक्टर साहब मुझे काफ़ी देर से चल रहा है ये मसला, अब ज़्यादा होता जा रहा है, ठीक है, और खाना खाता हूँ तो दर्द ज़्यादा हो जाता है, डिकार आते हैं ये वो, तो अगर तो इस तरह की बात है तो गैस्ट्राइटिस हो सकता है। इन्फ्लेमेशन जो है ना वो माउथ से लेकर एनस तक कहीं भी हो सकती है, तो अकॉर्डिंग टू द प्लेस हमने इसको नाम दिया, जैसे स्टोमाटाइटिस हो गया, ठीक है, या आपकी लिप्स वगैरह और जो आपका माउथ है उसमें हो जाती है। इसोफेजाइटिस हो गया, gastritis, hepatitis, pancreatitis, cholecystitis, cystitis, cystitis for urinary bladder. Okay, thank you so much.